आज का हमारा टॉपिक है बाल अपराध का निवारण। बाल अपराध के निवारण, निरोध या उसको रोकने के लिए परिवार की, विद्यालय की, समाज की और हमारे राज्य की अनेक महत्वपूर्ण कार्य हैं जिसके माध्यम से, जिसके द्वारा हम बाल अपराध को रोक सकते हैं। तो कुछ कार्य हैं जो कि परिवार के द्वारा, विद्यालय के द्वारा या समाज के द्वारा या फिर हमारे राष्ट्र के द्वारा हैं, जिसके माध्यम से हम बाल अपराध को रोकने का प्रयास कर सकते हैं। सबसे पहला हमारा जो निवारण है, सबसे पहला जो हमारा निवारण है बाल अपराध को रोकने का ये है उत्तम वातावरण, द गुड एनवायरनमेंट. तो परिवार का वातावरण उसके सदस्यों के पारस्परिक सहयोग, समायोजन तथा सहानुभूति, इन सब का क्या होना चाहिए, एक आदर्श प्रतीक होना चाहिए। यानी परिवार का वातावरण इस तरीके से होना चाहिए जहाँ पर बच्चे को सहयोग की भावना लगे, वह उसमें समायोजित होता है, उसको सहानुभूति का अनुभव हो। तो ऐसा वातावरण जो होता है वह बाल अपराध को रोकने के लिए सही होता है या सही माना जाता है। तो परिवार सबसे पहला एक महत्वपूर्ण है बच्चे के बाल अपराध को रोकने में। दूसरा है हमारा बच्चों का निर्देशन, गाइडेंस, यानी बच्चों को जो निर्देश दिया जाता है, बच्चों को गाइड जो किया जाता है वह सही प्रकार से होना चाहिए। तो बच्चों का ज्ञान और उनकी समझदारी, इनकी कमी के कारण ही बाल अपराध जो हैं वो बढ़ते हैं। बच्चे जो हैं ज्ञान की कमी के कारण, समझदारी की कमी के कारण ही अपराध की ओर अग्रसर होते हैं। अतः उनके माता-पिता को शिक्षा, चित्रों, मनोरंजन आदि के संबंध में उनका समय-समय पर निर्देशन करना चाहिए। यानी गाइड जो है बच्चों को समय-समय पर हर प्रकार से किया जाना चाहिए ताकि बच्चे अपराध की ओर ना बढ़ें। इस प्रकार निर्देशन प्राप्त करने वाले बच्चे जो होते हैं वह बाल अपराध से, बाल अपराध की ओर नहीं बढ़ते हैं या उनसे बाल अपराध की आशा नहीं की जा सकती है। तीसरा है हमारा बच्चों के प्रति उचित व्यवहार, proper behaviour towards the children. माता पिता को बच्चों के प्रति जो व्यवहार है वह उचित प्रकार से करना चाहिए। उन्हें न तो ज़्यादा अधिक लाड़ प्यार में दिया जाना चाहिए, क्योंकि अधिक लाड़ प्यार करके बच्चे जो होते हैं उनको बिगड़ जाते हैं। उन्हें ही उनको ज़्यादा कठोर अनुशासन में रखकर उनकी इच्छाएँ जो हैं उसको दमित करना चाहिए। इस प्रकार का व्यवहार पाने वाले बच्चों में अपराध प्रवृत्ति जो होती है वह नहीं विकसित होती है। यानी बच्चों के प्रति यदि माँ बाप का व्यवहार उचित रहेगा तो बच्चे जो है बाल अपराध की ओर अग्रसर नहीं होंगे या उनमें बाल अपराध की जो प्रवृत्ति है वह विकसित नहीं हो पाएगी। यानी उनको ज़्यादा ना ही लाड़ प्यार मिलना चाहिए और ना ही ज़्यादा उनके साथ कठोर अनुशासन रखना चाहिए। फोर्थ पॉइंट है हमारा बच्चों की स्वतंत्रता, the freedom to the children.
विद्यालय जो होता है, विद्यालय को बच्चों की क्षमताओं और उनकी योग्यताओं का विकास करने के लिए उनको स्वतंत्रता देनी चाहिए। यानी विद्यालय का वातावरण इस प्रकार का कठिन या अनुशासित नहीं होना चाहिए जिसके माध्यम से बच्चों की क्षमता और उनकी योग्यताएँ जो हैं वो विकसित ना हो पाएँ। अतः उनकी योग्यताओं को और उनकी क्षमताओं को विकसित करने के लिए उनको कहीं हद तक स्वतंत्रता भी दी जानी चाहिए। पर यह स्वतंत्रता किस प्रकार से होनी चाहिए? नियंत्रित होनी चाहिए तथा निश्चित सीमाओं के अंतर्गत ही होनी चाहिए। नेक्स्ट है हमारा तरुण गोष्ठियों की स्थापना, यूथ क्लब। तो विद्यालय में जो है यूथ क्लब की स्थापना भी करनी चाहिए। इस संदर्भ में वैलेंटाइन ने भी कहा था कि ये जो गोष्ठियाँ होती हैं, इनके माध्यम से बच्चे अपनी रुचियों, विभिन्न प्रकार की जो उनकी रुचियाँ होती हैं, उनकी जो क्षमताएँ होती हैं, इन गोष्ठियों में, इन क्लब्स में उनको अपनी रुचियों को, अपनी क्षमताओं को अभिव्यक्त करने का सुअवसर प्राप्त होता है। तो ये भी क्या होती हैं, यूथ क्लब जो होते हैं, बच्चों की क्षमताएँ, उनकी रुचियों को प्रदर्शित करने का एक माध्यम है, जिसके माध्यम से बच्चों में बाल अपराध के, बाल अपराध के क्या है, कम किया जा सकता है या बाल अपराध करने की कम चांसेस रहते हैं। नेक्स्ट है हमारा अच्छे पुस्तकालय की व्यवस्था, गुड लाइब्रेरी। विद्यालय में सभी प्रकार की बच्चों से संबंधित या बच्चों के लिए उपयोगी पुस्तकों से सुसज्जित अच्छा पुस्तकालय होना चाहिए। साथ ही साथ बच्चों को लाइब्रेरी यूज़ करने का सु सदुपयोग करने के लिए भी उनको समय समय पर प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं की व्यवस्था, को करिकुलर एक्टिविटीज़। बच्चों में सामाजिक संबंधों का विकास करने के लिए स्कूल में, विद्यालय में पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं की उत्तम व्यवस्था होनी चाहिए। इस संदर्भ में एलिस का भी एक मत है कि बाल अपराधियों को को करिकुलर एक्टिविटीज़ में सम्मिलित करने का विशेष प्रयास किया जाना चाहिए, क्योंकि इनके द्वारा या इनसे उनके अंदर, बच्चों के अंदर उत्तम सामाजिक संबंधों की स्थापना की जा सकती है। को करिकुलर एक्टिविटीज़ जो होती है बच्चों में क्या करती है, सामाजिक संबंधों को स्थापित करने के लिए यह बहुत ही लाभदायक होती है, यह बहुत ही सही सिद्ध हुई है। नेक्स्ट है हमारा अनुत्तीर्ण होने की समस्या का समाधान, सॉल्यूशन ऑफ द फेलियर. परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने के कारण भी कुछ छात्र जो होते हैं वह क्या हो जाते हैं, बाल अपराधी बन जाते हैं।
एलिस ने कहा था या एलिस का सुझाव है कि यदि हम सफलता की समस्या का समाधान करना चाहते हैं तो हमें छात्रों का वर्गीकरण करना चाहिए और पाठ्यक्रम तथा उससे संबंधित शिक्षण विधियों में इस प्रकार का सुधार किया जाना चाहिए कि छात्र जो कुछ भी करे उसमें सफल हो। बच्चों में बाल अपराध की जो समस्या होती है, वह एक, उसका एक कारण क्या है? अनुत्तीर्ण होना। बच्चे क्या होते हैं, यदि कक्षा में फेल हो जाते हैं, अनुत्तीर्ण हो जाते हैं तो भी वह क्या होते हैं, बाल अपराध की ओर अग्रसर रहते हैं। नेक्स्ट है हमारा बच्चों में राजनीति की पृथकता, सेपरेशन फ्रॉम द पॉलिटिक्स. तो राजनीतिक दल जो होता है, बच्चों को अनेक अनुचित कार्य करने के लिए प्रयोग करके अपराध की ओर ले जाता है। अतः राज्य सरकार के द्वारा कानून बनाकर 18 वर्ष तक की आयु के बच्चों पर राजनीतिक कार्यों में भाग ना लेने पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा।